ये रंग अद्बुत हैं, ये ढंग और विश्वसनिय हैं और ये उमंग और कल्पनिय हैं। आखिर वो कौन सी चीज है जो इन पक्षियों को भी कुछ ऐसा व्यवहार कराती है जो उनके व्यवहार से विप्रीत हैं। क्यूं एक संत, एक स्वामी जी के इशारू पर उनके इर्द गिर्द, ये पक्षि इस तरीके से जूमते हैं, इस तरीके से दोलते हैं, इस तरीके से उनके हर एक आदेश का पालन करते हैं, कि हर कोई कह उठेगा, ये तो अद्बुत और विश्वसनिय हैं और कल्पनिय हैं। साइ्स आरवमफ गेचे विजरे गवार्था गवार्थ गवार्थ गवार्था गवार्थda क्या ये संभव है कि कुछ शब्द नहीं एक तोता पूरे के पूरे मंत्र जपे तोते जो होते हैं बहुत अच्छे गुड लर्नर होते हैं इनके सामने जो आप शब्द बार बार बोलेंगे ये उसी को पकड़के बोलना सीख जाते हैं शब्द बोलते कई बार सुना होगा पर क्या ये संभवे के साथ में सुर भी लगे क्या ये संभव है कि किसी पक्षी को देश भक्ती का मोल समझ में आ जाएं क्या ये संभव है कि देश प्रेम का जजबा अभ्यास से जगाया जाएं क्या ये मुश्किल है असाधारण भी पर ये संभव हुआ है असी वर्ष के श्री गणपती सचिदानंद स्वामी जी के प्रयासों से उनको देखकर खिचे चले आते हैं ये पंची उनकी एक आवाज पर हर हूप में बजाते हैं ये पंची सब ऐसे लाड करते हैं जैसे अपनी मा से मिल रहे हो क्योंकि खाना मिल रहा है प्यार मिल रहा है तो इस वज़े से सबको हर जीव को प्यार चाहिए एक जगे पर इतने तोते आपने कभी नहीं दिखे होंगे इन माकाव को पाल्तु बनाना बहुत मुश्किल होता है बहुत मुश्किल है आज आपको मैं सुरू की इस अनूठी जगे के ऐसे ऐसे अध्भुत रंग और विश्वस्निया अंदाज और अकल्पनिया आवाज सुनाएंगे इस सही माइने में कहें तो आपके तोते उड़ जाएंगे इसका नाम कुट्टी है और यह एक येलो आमजान पारिट है येलो क्रोन आमजान पारिट है ये अपने सारे साथ के पक्षियों में सबसे स्मार्ट है इससे जो एक्सराइज करवाया जाता है जिस तरह का भूमने के लिए कहा जाता है और सारे गामा कहा जाता है यह हर चीज़ कर लोगा आमजान के जंगलों में पाया जाने वाला ये तुदा केवल गाता नहीं है सुर में सुर में लाता है हरा मकमली रंग सर पर पीला ताज और आवाज ऐसी जैसे तोतों का सोनु निगम लफ राइट लफ राइट लफ राइट लफ राइट लफ राइट गिव शेकेंड गूड बॉड बॉड बाइट और अवाला शेकेंड लाइट